कैसे वाप लोग तीन में तक और रुखना है या मैं Android 10 का Navigation Gesture, Navigation, Navigation Android 10 का Navigation Gesture ठीक है, अच्छा है, लेकिन दिल मांगे मोर, आई उसको उप्ग्रेड करते है कैसे अपने Android 10 के Navigation Gesture के जो बहुत लिमिटेड फीचर है, उससे कहीं जादा एडवांस जाशन फीचर पर आसकते हैं, बहुत ही अच्छा ट्रिक है अगर आपके पास Android 10 नहीं भी यह तो भी आप इस ट्रिक को यूज कर सकते हैं Android 10 से भी काफी काफी अच्छा Navigation Gesture आप अपने Android फोन के इंदर यूज कर सकते हैं नो मेंटर Android 10 है या Android 9 है या Android 8 है इस सभी में चलेगा लेट्स के स्टार्टेड शुरू करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं कैसा करते हैं इस सब चीज़ेगा तो आप मेंसे कुछ लोगों ने सुना होगा और अपने इंट्रो देखा उससाब को पता चलिगा होगा कि फ्लूइड ने कि अच्छी चीज़े कर सकते हो तो Android 10 के जस्टाइल है वो तो बिल्कु समें वाक करेगी प्लस आप उसमें एडिशनल बहु साई चीज़े कर सकते ह देखते हैं क्या क्या अची है ग्या कि चीज़े सो सबस्रेबको अब कर विवी अकै तो सबसुतन आपको जानादकर ऑन जाना स्ट्रिंग अरुसो को इनेपल कたना इन तो उसके बड़ को फ्लूइट निविगेशन जैशर को उपन करना है लिंक इसका निचे डिस्रिप्टिक्टिन के अंदर एवाज आप सकते हैं उसके अपको सारी परमिशन ज़ी परमिशन ये अपसे मांगेगा इसको इने बल कर सकते लेकिन इने बल करने पर देख सकते हैं इसके बाद आपको फोन को कनेक्ट करना अपने PC से और अपको ADB कमांड होने चाहिए के अंदर इसका लिंक भी नीचे दिस्क्रिप्शन के अंदर आपका अपका फॉल्डर कर सकते हैं उसके आपका फॉल्डर यहां पर फोल्डर के अंदर मिनिमल एडीबी करके फोल्डर है पर उपन करना उसके बाद को छोड़ा से अपर टाइब करना है को देच कर सकते हैं और अब को एंड्योट 10 और जेस्से अच्छे नेविटर इनेबल करने के लिए को क्या क्या करना है मैं आपको सबसे प्लिए इसका इपको चाहिए है लोके आप जाएंगे तो आपको लेका करना है आपको एडवांस के दर जाना है और यहां पे रूली पर एप लिखा हुआ है इसके अनर आपको यहां पर बॉस आप चीज़े ओन होगी पॉस वाप कर दिन आपको नाविज श्क्रीन अपर चाहिए तो आप इसको इनीबल कर सकते है तो यह भी अच्छा फीचर उसके पर trigger के अंदर जाएंगे तो आप दिख सेटेएं पर rotate trigger पर आपको विडिए अभर आप फोन गड़ेट करते हैं तो जिसकी जो trigger है वो भी रोटेट हो जाएंगे इसके साहत में तो आप यहां पर right-side में swipe करेंगे तो यह back बन जाएगा और यहां पर center में swipe करेंगे तो यह तो बात हो कि look and feel कि आपन बात करते हैं इसके इंदर जेश्टर के बारे में तो आप देख से तीन अलग जेश्टर के ऑप्शन से साइस सेंसिटिविटी यह सब चीज़े अप एजस्कर सकते हैं अपने साब से ओस्ट सब्सक्राइब और बापस दो आप कर दो आप से नाविगेट कर सकता हूं वाला एज उसके इन पर देख सकते नीचे मेरे पर तीन बने हुए एक में राइट साइड में आप करूंगा तो आप देख सकते हैं नोटिफिकिकिशन बालन डाउन हो जाता है जो कि मुझे काफी पसंद आता है और सेंटर में जा स्वाइब आप है वह है हो और लोंग स्वाइब है मल्टी टास्किंग वाला और बिलकुल लेफ टायड वाला जो स्वाइब है वह बैक करने वाला उख ए आपको यह वाला फीचर चाहिए आपको यह वाला फीचर पर टैप करेंगे तो आपको यहाप पर प्रीवस एप पर टैप करना है आप जब भी गरेंगे बाटम में अडर्ट आप करेंगे तो आपको प्रीवस एप अब लेट पर टैप जायेगा तो यह बिल्कुल आप जैसा हो चुका है नौ साथ ही जाथ यह फीचर आप देख सेथे लेफ एज में और राइज वाले ओप्शन के अंदर भी है बड़ आ सबसे अच्छा वाला जैसे मैंने अब कर दें तो आप किसी भी एप्लिकेशन के अंदर है आप मुझे स्क्रीन करनी है तो मुझे मल्टी टास्किंग पर जाके इस पहले बटन पर टैप करने की ज़रूरत नहीं है मुझे क्या करना है बीसिकली मुझे स्वाइप करना है और आप देख सकते हैं स्वाइप करना है और शुक्त करना है और उभी पसंद आया है और आपका सारा चाहां सिर्फ इन जासे हो जाता है बहुत सारी चेज़े आप कर सकते हैं इसमें अनलिमिटेज्ट जश्य है तो आप अपने पूरे फून को जैसे रवाइस कांट्रोल कर सक करते हैं और उसको पसंद आया होगा सदेश से देखा सबने कितना अच्छा और कितना एडवांस ने जेशन जेशर है और बहुत ही ज्यादा पसंद आया मुझे अब मैं एंडू 10 के निविगेशन जेशर बिल्कुल यूज नहीं करूंगा क्यों कि में बहुत हैं उसमें कि आप लोगों को सब्सक्राइब करें और आने माली हर डेली वीडियो के लिए थैंक्यू सो मच पीस आउट लव यू बदने करें आने फिल्क्राइब करेंड़ कि ताम के नहीं करें लिए कि वीडियो मुझे भाम